बिहार के लोगों के दरमियान जाएंगे और उन्हें बताएंगे कि कैसे मेरे साथ धोखा हुआ, कैसे लोकतंत्र के साथ दगाबाजी की गई और कैसे जनता का विश्वास तोड़ दिया गया। और इसी विश्वास को हासिल करने के लिए patna से निकलने वाले हैं तेजस्वी प्रसाद यादव। यानी राष्ट्रीय जनता दल ने अपने सबसे लोकप्रिय नेता को मैदान में उतारने का फैसला कर लिया है। सरकार गिरने के बाद तेजस्वी प्रसाद यादव ने कहा था कि आएगा तो तेजस्वी ही, तेजस्वी ही तय है और तेजस्वी ही लोगों का विश्वास है। और इसी विश्वास को जीतने के लिए तेजस्वी प्रसाद यादव ने जन विश्वास यात्रा का आगाज करने का ऐलान कर दिया है। यानी 20 तारीख को वो राजधानी patna से निकलने वाले हैं और उसके, उनके यात्रा की जो शुरुआत होगी वो सबसे पहले तिरहुत से होगी। मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी और शिवहर में उनकी यात्रा होगी। वहां पर उनके पार्टी के नेताओं ने, कार्यकर्ताओं ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। यानी जिस तरह से शिवहर में, सीतामढ़ी में उनके नेता और कार्यकर्ताओं का हौसला बुलंद है, उनके जो भी विधायक हों, उनके जो भी युवा राजद के लोग हैं, उनके जो भी एमएलसी हैं, उनके जो भी लोकसभा या विधानसभा या विधान परिषद के उम्मीदवार रहे हैं, वो पूरी दमखम से इस तैयारी में जुट गए हैं। शिवहर की बात करें तो वहां पर उनके एमएलसी हैं फारूक शेख, जो लोकसभा के उम्मीदवार भी बताए जाते हैं, उन्होंने तैयारी शुरू कर दी है और उन्होंने ये भी कहा है कि एक जन सैलाब Tejashwi Yadav को देखने के लिए उतरेगा, इसलिए कि Tejashwi Yadav यकीन का नाम है, Tejashwi Yadav राजनीति में विश्वास का नाम है और तेजस्वी ही तय है। इसलिए कि जब वो निकलते हैं तो लोगों का जो इज्तिहाम है, जो भीड़ है, वो नजर आता है। और ये भीड़ इसलिए आता है क्योंकि तेजस्वी में लोगों को यकीन है, जो उनका कार्यकाल रहा सत्रह महीने का, लोगों को बता दिया गया कि किस तरह से रोजगार दिया जा सकता है, किस तरह से एक व्यवस्था को ठीक किया जा सकता है और किस तरह से लोगों का यकीन जीता जा सकता है। उसी तरह से राष्ट्रीय जनता दल के जो सीतामढ़ी में नेता हैं वो लगातार इस पूरे मामले को लेकर के तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो उनके जिला अध्यक्ष सुनील कुशवाहा जो पूर्व विधायक है वो हो, या आरजेडी के जो नेता है पूर्व विधायक सैयद अबू दुजाना वो हो, या ये कि आरजेडी के जो विधायक है मुकेश यादव वो हो, और युवा राजद के जो लोग हैं वो सब लोग भी तैयारी में जुट गए हैं। और उनका कहना है कि तेजस्वी प्रसाद यादव की जो ये यात्रा है वो सफल होगी, ये यात्रा ऐतिहासिक होगी और ये यात्रा बहुत बड़े पैमाने पर। अगर सीतामढ़ी जिले की बात की जाए तो जिस तरह से बाजपट्टी का इलाका है जहां से मुकेश यादव विधायक हैं, वहां पार्टी के एक बड़े नेता हैं सुधीर कुंवर, वो तैयारी कर रहे हैं। और उसके अलावा कई ऐसे नेता हैं जो तैयारी में जुट गए हैं और उनका ये कहना है कि जिस तरह से तेजस्वी प्रसाद यादव के साथ छलावा हुआ है वो सारी चीजें हम लोगों के सामने बताएंगे। युवा राजद के जो अध्यक्ष हैं रोशन यादव, उन्होंने भी बताया कि इस पूरे मामले को लेकर के तैयारी हो गई है, कब्बू किरर हैं वो, और उसके अलावा जो भी नेता है वहां पर अर्जुन राय हैं, ये सब लोगों का कहना है कि Tejashwi Yadav की आमद से लोगों को विश्वास जगा है, तेजस्वी ही तय है, ये तो तय है। इसलिए कि बिहार में जिस तरह से मुख्यमंत्री nitish kumar की लोकप्रियता नहीं है, उससे ज्यादा लोकप्रिय नेता तेजस्वी प्रसाद मौजूदा वक्त में है। तो तेजस्वी 40 जिलों की यात्रा करने वाले हैं और इस यात्रा में वो बिहार के हर जिले में जाएंगे, लोगों को बताएंगे और जो जन विश्वास है उसे जीतने की पूरी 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 कोशिश होगी उनकी। और उनका कहना है कि तेजस्वी प्रसाद यादव के साथ जिस तरह धोखा हुआ वो धोखा राजनेता दे सकता है, लेकिन जो जनता है, अवाम है, वो धोखा नहीं दे सकती। वो दिलों से तेजस्वी को प्यार करती है और ये सारा जो नतीजा है वो चुनाव के समय लोगों को देखने को मिलेगा कि तेजस्वी ही तय है, तेजस्वी ही यकीन है। और इसी यकीन को जीतने के लिए तेजस्वी प्रसाद यादव और उनकी पार्टी ने यह फैसला लिया है कि लोगों से समर्थन मांगा जाए, लोगों का जो विश्वास राजनेता और सियासत में खासतौर से बिहार से उठा है उसे लोगों को बताया जाए कि तेजस्वी में विश्वास रखिए, तेजस्वी ही तय है, तेजस्वी ही राजनीति का यकीन और भविष्य है।